हेलो एवरिवन आज मैं तो आडेनाल टापिक शेर कर रही हैं जी बेसिक प्रिंसिपल आफ गाइडेंस अग्वाई दे मुडले निजम जासी दांद प्रिंसिपल्स दे बारे दे विच आपा गल करांगे गाइडेंस दी इस तो पहला आपा अग्वाईधा मीनिंग ओन्दी इंट्रोड ओन्दी उन्नू आपा कवर कार चुके हैं जो इस तो पहला मैं वीडियो अपलोड कीती सी जेकर दुसी ओ वीडियो नहीं देखी ता उस वीडियो नू जाके जरूर देखलो उन्दे बच तो आणो मीनिंग क्लियर हो जावेगा introduction क्लियर हो जावेगी सो ओ ही तुसी इंट्रोडक्शन ते मीनिंग नो ते definition नो तुसी इंदे वेच भी लिख सकती हो वार-वार जो ए रपीट नहीं करवाँगी क्योंकि time बहुत थोड़ा है सो काफी है जे नोट्स है औना निया वीडियो जे अपलोड करने वाल गाने सो तुसी इंट्रोड़क्शन तै मीनिंग तुसी ओथो देख सकते हो डेफिनेशन भी तो आन ओथो ही मिल जान गिया ते नीड्स दा टॉपिक भी मिल जावेगा ते एती आपा प्रिंसिपल्स दी गल करांगे यह बीएड फोर्थ स्मेस्टर दा टॉपिक है जी तो आड़ा जो सब्जेक्ट है जी गाइडेंस एंड कॉंसलिंग ओं दा यूनिट वन देविच तो आड़ा एपाड देविच टॉपिक है प्रिंसिपल्स ओफ गाइडेंस इंदे बारे देविच आपा गल करांगे ते जेकर तो आणू वीडियो वधिया लगदी है ता वीडियो नू लाइक जुरू करया करो अपने फ्रेंड्स देन आल व्यट्साप ग्रूप्स देविच शेयर जुरू करदया करो ते जेकर है तक चैनल नो सब्सक्राइब नहीं किता दा चैनल नो जुरू सब्सक्राइब करदो तांचो मेरी याँ आणवागी याँ वीडियोज दे नोटिवकेशन तो आटे तक पौंशा करण सो अपा स्टार्ड करते हैं जी अपने आज दे नोर्स अगवाई दे सिदान दे बारे विच अलग लग विचारका ने अपने विचार देते हन उनना विचो मोख विचारक हर्मन जे पीटर्स ते ब्रुक्स शर्जर अते क्रो अते क्रो दे विचार हन पर इनना सब विचारकां विचो क्रो ते क्रो देस्तान नुझादा है मियत दिती जन्दी है क्योंकि एसे विचारक ने आपने मुल्लेस्तान विस्तरत रूप वेच देते हन एस दान व्यापिक तौरते सविकार कीते गए हन आते अगवाई दी हर पाठ पुस्तक वेच पाई जन्दे हान जेडियां वी तो आडियां तो आड़ा बीयाड दीयां बुक्सा हुन देवेच इनाने अलाग लाग थींकर्स दे द्वारा देते गे प्रिंसिपल्स नू इनाने लिख्या हुया तो आड़ी बुक्स देवेच तुसी जादा जेडा ए कन्फ्यूज नी होना देवेच कोई वी जादा टाफ नी क्योंगी तो आड़े सलेबस देवेच कोई वी इनाने मेंचन नी किता हुया कोई स्पेस्फिक कोई थींकर की तुसी एस थींकर दा पढ़ना ही पढ़ना जा क्रो एंड क्रो दा पढ़ना ही पढ़ना तुसी उन्दे प्रिंसिपल्स ली तुसी अपनी जेड़े एक्जाम उन्दे वेच तुसी लिखनी है जिया कोई भी मेंशन ने नहीं किता होया, सिर्फ इना ने लिख्या है प्रिंसिपल्स आफ गाईडन्स ठीक है, सो कोई भी जड़ी प्रिंसिपल्स तुसी लिख सकदेओ, जियकर मेंशन हुनदा तो अटेस लेपस देवेच कियास थिंकर दे, इनना वाले thinkers दे तुसी principles लिखनी है ता फेर हो तो अनुखी करने पहने सी के हुण क्योंकि इनने तो अड़ इस labels दे विछ कुछ भी mention नहीं किता हुए ता तुसी तुसी इस सारे यांदे कठे mix करके भी लिख सकते हुआ सो बहुत सारे विचारक है जिनना दे में नेम लिखे है बस में में नहीं लिखे है जादा नहीं लिखे सो क्रों एंड क्रों है यह जड़ा विचार क्सी रॉप天। रहेते हुअच अब jautan। परोपते स्वकार कीताड है। path भूट जोसी कले। so introduction जुरूर तुसी लिखनी हुंदी है meaning definition में पहला ही 10 चुकियां उस्तो बाद तुसी basic principles दे topic देरा start करना हुंदा है so video जुरूर देखलो तुसी so उस्तो बाद आपा गल करदे हैं जी basic principles of guidance दे flow chart एक so एथो एमें तुसी आपदे exam देविचे जेकर बनाऊंगे ता जो तो आड़ा चक करनवाला जो examiner हुंदा जी ओंदे ते ज्यादा effect पेंदा तुसी full marks जेडे कारियो कर पाउने हो जी लिख्याजी अगवाई दा सिदान्थ लिख्याजी व्यक्ति दे सरपक्की विकास दा सिदान्थ व्यक्ति गद अंतरां दा सिदान्थ सैही कार्ज दा सिदान्थ संजोग दा सिदान्थ निरंतरता दा सिदान्थ विस्थार दा सिदान्थ शपष्टी करन दा कूलन दा सिधान्त, माहर दी राय दा सिधान्त, मुलककन दा सिधान्त, जुम्मे वारी दा सिधान्त, अवरती जाज दा सिधान्त जो ए वाले तो आले जड़े basic principles ने, mostly जड़े crew and crew दे दवारा ही दते गयने वाले ने क्योंकि उन्ना नुहीं जड़ा बैस्ट मन्या जान्दा सिधान दानु इस तरीके देना एक फ्लो चार्ट एक डाइगरम तुसी अपने एक्जाम देविच बना सकते हूं कई वार कि उन्दा टाइम वी थोड़ा हूंदा है ते जड़े अक्स्प्लेन करना वाले ज उसी ले सकते हूं ज़रूर बना द्या करो जी फ्लो चार्ट सो अपने जो अपना प्रिंसिपल है जी फ्रस्ट हैगा जी वेक्ति दे सरपक की विकास दस्ताथ इंदे बार देविच आपा गल करांगे पर इस तो पहला में तो नू एक गल क्लियर कर देना चौनी है होने थी अगवाई दी गलो हो रही है गाइडन्स दी गलो हो रही है एथे दो पहलो ने एक दा आपा किसे नू गाइडन्स देने है ठीक है आपा आप दे तो जिन्नी आपनो नू नौलज आ अपने तो भी कोई कह सकता है किसा नू गाइड कर दो एक दा आपा किसे नू गाइड कर ठीक, आपनी जिन्नी नौल जुन दी, आप आप दे तो शोटे जो हुन देने, आपने जो sisters जा brothers उन देने, जो आपने कोई भी हो गया, सब आपनो गाइड कर दिया, जो एकर आपने कोई guidance लेंदाए, ठीके, एक ता आप देने, सेकिंड, आप भी किसे तो लेंदे, ठीके, आ आप भी experience दे परसन होंदेने, आपने उनना तो guidance लेंदे, अपने तो कोऊण guidance लेंदे है, जो आपने जिन्न देवेच आप experience असल कार चुके है, उनदे बारब से दूसरे आपने तो guidance लेंदे, ठीके, दो चीजा ने, एक ता आप आप guidance लेंदे है, गीसे तो एक आप आप guidance देने या ठीक है एटना दोना ची जानुए ते आंदेविच राके ए जड़े प्रिंसिपल जा ओ बन गे जड़ा माहर है आपा उन्दे तो गाइडन्स लई हो सकदा ओ माहर है जड़ा उन्हों ही किसे जिंदगी दे जहे मोरते आके उन्हों ही गाइडन्स दी जूरत पवेता हो रग एक माहर जड़ा लबेगा एक्सपीरियंस परसन लबेगा उन्दे तो गाइडन्स लएगा आपा मेंकी वेक्तिकत फैंसल अपना खुद दा हुंदा है आप जदो भी किसे तो सुजा लेनिया कोई आपा गाइडन्स लेनिया पर इंड़िजर जो फैंसला हुंदा व प्रिंसिपल भी इना दोना चीजा नुहीं त्यान दे विच राखे ही बननगे फरस्ट आगया जी वेक्ति दे सरफखी विकास दा सिधान्त प्रिंसिपल ओफ आल राउंड डवल्पमेंट आफ दा इंडवीजवल अगवाई दे पहली सिधान्त उनसार जदो भी तुसी कि अगवाई परदान कारते होता था आँ रखना चाहिए तो आँसर फखी विकास दो त्यान विच राख दे होई गाईडन्स परदान करनी चाहिए जैकर स्कूल दी आपकर करिये था स्कूल दे विच अधे आपक है सो उनने अगवाई जडि ये स्टूडेंट दी अगवाई करनी है ठीक है सो किसे उन एकका पहलो नो त्यांदे विच नहीं राके गाइडन्स दे सकदा अगवाई नी कर सकदा क्योंगि सारे जेडे वी ने वद्यार्थी ओ अलागलाग होनगे उना दे अलागलाग होनगे उना दे अलागलाग होनगी है सो किसे वी एकका पहलो नो मोखरा के तुसी नहीं कर सकदे अगवाई सो व्यक्ति दे सर्फखी विकास नू सामने राके तुसी उन्दी अगवाई कर सकते हैं, हो सकता है, एंजनी होना चाहिएदा कि तुसी एकता होनू दास देता, गियावली चीत है रिली बेस्ट है, बर जेडिंगा होन्दे होर उन्दे इनालजनियां जरूरता, वंसे तुसी अखो ओला कर देता, ठीक है, सो सर्फखी विकास दासे दानते है, वेक्ति दा सर्फखी जड़ी डवल्पमेंट है, वो होनी चाहिएदी है, जदो भी तुसी किसे नू गाइड कर दे हो, ठीक है, किसे भी एक पहलू नू मोखरा के, कि जे करोने नौकरी करनी है, तु नू क सारे पल्लों आनू मोखरा कदे हो, जड़ा वेक्ति नू जड़ी गाइडेंस है, वो दित्ती जानी चाहिएदी है, सो नेक्स्ट रागेजी विक्ति गत अंतरा दा सिदान्त, प्रिंसिपल ओफ इंडुईजवल डिफ्रेंस, अगवाई हमेशा ही विक्ति गत अंतरा नू नूँ टे आंदेविक राख के करनी चाहिदी है, किसे एकी ही पाकजा बामतमों टे आन विचे राख के अगवाई परदान नहीं करनी चाहिएदी, सरीरक, मानसिक, समाजिक थे पावनात्मा के कास्ता नू परखना चाहिएं, होन इत ये व्यक्ति का अंतरा कियोंकि कोई भ विच अंतर पाई जान्देने सरीर का पक्खो, मानसिक पक्खो, समाजिक पक्खो ते पावनातम का पक्खो हार एक दिंगा जेडिंगा समस्य आवाने जेडिंगा नीड्स है ओ अलग लगने जो जो भी होन तुसी गाईडन्स देनी है तो आनू इंड्यूईज्वल डिफ्रेंस नू ते आ अंदे विच रख़दे होए व्यक्ति गद अंतरा नू ते आंदे विच रख़दे होए तुसी अगवाई देनी तो आनू देनी पवेगी सब दिगा समस्यावाँ अलग लग होड़िया क्लास दे विच भी तुसी स्टूडेंट्स दुआ कोई क्वेस्टिन कर देया कोई गाईडन्स मांग देया तो तुसी ओना नू गाईड करना है पड़ तुसी सारे अनू सेम जेड़ा गाईड ओ नहीं कर पाऊंगे क्योंकि सारे अंधिया जडिया समस्यावाँ नहीं क्योंकि विच विक्तिघत अंतर ने तो साबनो अलग लग जड़ा गाइड ओही करना पवेगा तह सुपन आँ विक्तिघत अंतरा न छासतों ओर ते देपर दियांगाइडन्स दे विच रखना ऐ प्रवाइब दोना नो तुसी गाइड सेम नहीं कर सकते हैं एक स्टूडेंट तुसी दोना नो कहा दो कि तुसी आवली जड़ी बुक्ष से पड़ो पर दूसरा जड़ा फॉलो ओ नहीं कर पाईगा इसकार के जड़ी व्यक्तिकत अंतरानों त्यान देविच रखना चाहिदा है गाइड़ेंस देविच सही कार जड़ास्दांत प्रिंसिपल आफ ट्रू फंक्षन एस सिदा अधुनसार जड़ो वी अगवाई परदान करनी है सही कर्म विच करनी चाहिदी है उदर आरन्थे तौरते पुसी किसे व्यक्ति किते बारे अगवाई परदान कर देती पर सरीर के विकास बारे कोई वी अगवाई परदान नहीं कीती कि सेत द मतलब कि इस अगवाई दाकर सथी कर्म होना चाहिदा है थीक है? एक करम दे उन सार सानु जड़ी गाइडनस है प्रदान करनी चाहिए आपक किसे व्यक्ति नू क्या दिता कि एवाला किता है जड़ा बैस्ट है नू अपना लो बट अपन दे शरीर को भी कास देवाल कोई व्यनू गाइडन नी किता कि आप दी सेत दा भी नाल जड़ा ख्याल है ओ रखना है अपनी जड़ी प्रपर जड़ी डाइटा ओवी तू लेनी है सो एक सही का आर्ज दा सिदांत है सही जड़ा करम देवे चेड़ी गाइडनस है ओ दिती जानी चाहिदिये सारे पैलूमन होई ते आंदे बिच राक के अगवाई कीती जानी चाहिदिये जेकर तूसी प्रपर जड़ी गाइडनस हो नहीं दे पाऊंगे ता इन्दे जड़ उस वद्यार्थी देलेई उस वेक्ती देलेई हानीकार का साबत हो सक देने ते अगवे तो जेकर तूसी गल्त जड़ी गाइडनस हो देने ओ किसे नू सही प्रपर गाइडनस नहीं देन देता फिर तो अगवे तो अगवे तो आड़िकल कोई भी जड़ा गाइडनस हो नह नहीं लेना आवेगा सो सही कार्ज दसनांत सानू हमेशा सही जड़ी गाइडेंस है ओ अगले नू देनी चाहिए दिया नेक्स्ट राग्या जी संजोग दसनांत प्रिंसीपल लॉफ कॉपरेटिव अगवाई हमेशा संजोग नाल ही परदान किती जा सकती है किसे नू तक के अगवाई नहीं परदान कर सकती है इसकर के गवाई विच संजोग शामल है यह दा सिंपल जी जड़ी है लिखियो है कि संजोग दसनांत होन तो अनू ज़रूरत है गाइडेंस दी तुसी प्रिंस कर ली होन तुसी सोच रियां कि मैं होन केड़े कोर्स दे विच जामान लो गाइडेंस लाओंगे कि कीमिया एक कोर्स हैं दे कि आप अनू बेनी फिट है सो एक संजोग है ठीक है संजोग दे नाली यह परदान किती जा सकती तुसी पोच रहे हो तो अनू दस रहा है जेकर तुसी पोच नहीं रहेगे तो कोई तो अनू तक के दे नाल कोज भी थे और नू दे इंडे श सकती है कोई भी जड़ा तक के इंदे विछ शामल नहीं हूं दा नहीं देन वाले वल्लो थे निहीं लैन वाले वलों ठीक है और तुसी वी अपनी जड़ी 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 दिली ता अनू गाइडेंस ज़रूरत है तो है नू डिसरेपसिन लेक तो अपनु गाइड़ां से जुरूत पैंदी है तो दूसरा सानु गाइड कारता है क्योंकि आपने तो लो मदद मांग रहे हैं नेक्स्ट आग जी निरंतरता दासिधांत प्रिंसिप अलोग कॉंटिनिटी अगवाई निरंतर पर किरिया है ये जन्म तो लेके मौ तक चल दी रहन्दी है इस नियंतर पर किरिया विच अलाग लाग वेक्ती अगवाई पर दान कर दे रहन्दी आन्टे एक मनोख नुमी समय समय ते अगवाई दी जरूरत पैंदी है सो गवाई है उन जो एक निरंतर पर किरिया है ये चल दी रहन्दी ए नहीं है कि एक वरी तुसी गाइडेंस लेली एक वरी ता नुम नौल जागी ते बास सारी जिंदगी तो अनू लोड़नी है इद्धा नहीं होंदा तो अनू टाइम टाइम टू टाइम तो अनू जड़ी है गाइडेंस दी जरूरत पैंदी है ते समय समय ते जड़ा तुसी जड़ी guidance है किसे माहिर व्यक्ती तो तुसी लेंदे रन्यों ते परकीड़ा जड़ी नियंतर चल्दी रन्दी है, continue लगातार चल्दी रन्दी है नेक्स्ट रागे जी विस्थार दा सिदान्त, principle of extension, अगवाई दे विस्थार दे सिदान्तों सार, अगवाई सिर्फ एक वेक्ती जा कोज वेक्ती तक सीमत नहीं होनी चाहिदी, एस दा विस्थार हर उमर दे हर वेक्ती तक होना चाहिदा है, जो इस तो सिद्धे जा सिद्ध तो ऊड़िये तो औरते यस दा लाब उठा सकते है, तो इस दा विस्थार दसता था, यह नहीं होगा कि सारी उमर तो नेकी वेक्ती जड़ा गाईड करी जाविगा, तुसी सिर्फ एक वेक्ती तक सीमतों अजे यहां नहीं होन्दा, जिंदगी दे विच्छ तो आनो बहु जिन्नों जिन्दे को भी experience है कई वर की हुंदाई एक जो old days लगालो उन्नों में कई वर जड़ी जड़ी ज़रूरत पहजान दी है guidance दी एक educated जो person है उन्दे तो guidance दी ठीक है क्योंकि हो ज़्यादा जड़ा उन्नों जड़े तौर तरीके या ज़्यादा नहीं समझ आंदे ठी इंसान तो जड़ा है अपने तो shorty उमर दे जड़ा है लालो पर्सन तो भी जड़ी guidance है वो ले पूँदा है तो एक अदे भी guidance है जो एकी वेक्ति तक जड़ी सीमत नहीं होंदी बद जित्तो भी आपनों लाब मिल दा है जित्तो भी guidance आपनों मिल दिये ता आपा ले लेने शपष्टी करन्द स्तांत principles of elaboration इस दें सार पाठकर्म समगरी यते शिक्षन विदिया दा शपष्टी करन्ध होना चाहिदा है ता जो कोई तो आनुसे ये गवाई दे पाए जेकर शपष्टी करन्ध नहीं है ता गवाई परदान करने वाले नो बहुत मिश्कला दा सामना करना पैंदा है तो शपष्टी करन्ध होना चेड़ा बहुत रूरी है जिमे कि पाठ करम ता दी जो स्मगरी हुन दी है तो आणरी जो सलेबस है जेकर तौर अटिकलो सलेबस ही नहीं होवेगा ठीक है फिर शत्बस करन्ध होना ता फिर टीचर तो अनुसे ही गाईड कर पा कि एतीडवान सकतीआगा कि एसी अगोल स्टवी करले ते उस तु emailed okay करनी स्ट जाने करनी जैक जाम मों सकते माइन इस नेक्स्ट राग्याजी अनकूलन्दा सिधान्थ, प्रिंसिपल ओफ अड़्यस्टमेंट, अगवाई देश स्थान्थ विच अनकूलन्दी बहुत जरूरत है, अनकूलन्दे कार्णी जो समस्यां वा ते लोडा लई सानू अगवाई दी जरूरत पेंदी है, अनकूलन्दा स अनकूलन्दी बहुत जरूरत पेंदी है, इसे करके सानू बहुत सारा जड़ी अनकूलन्दी करना पेंदा, अपनू अड़्यस्टमेंट भी करनी पेंदी है, किसे भी माहिर तो अपनू गवाई दे पहुंचन दे ली आपनू अड़्यस्टमेंट जिंदगी दे विच करन ही पवेगी सो जड़ी गाइडेंस है उनकूलन दस्तांत विया प्रिंसिपल ओफ अर्जस्टमेंट हुई है नेक्स्ट रागया जी माहिर दी राय दा सिदांत प्रिंसिपल ओफ एक्सपर्ट ओपीनियन अगवाई वेच माहिर दी राय बहुत ही ज़रूरी है माहर तो बिना ऐसी अपनिया समस्यामादा हल नहीं कर सकते इसकर के जदो विसान ज़रूर्त पेंदी है ता माहिर जो त्यर्बे कर वेखती ही साधिगा समस्यामादा हल कर सकता है सो माहिर दी राय दा स्तांत जी बहुत ज़रूरी है महर दी राइ तो बीना गैंड साधिना समस्यां गाइड सकता है अगवाई दे प्रोग्रम दे विच मुलागवाई परदान कार दे होता नाली नाल तुसी रकॉर्ड भी रखो कि किनी तब्दिली आई गया है की पर वापयात कोई तब्दिली दी जरूरता नहीं है जे कर दे कल कोई गाइडे बस लेया है जे कर तुसी ख्लास दे विची पढ़ा रही होँँआ tweaks goofy तब्दिली आई विच वर अगिभ्रम धरूर्म हम्द celeba की तुसी गाइड करता नहीं विच गर्णा समुढ दिली घरूर कशी बश्याशना वाइ रहा हुँआ bumps की किनना बच्चे दे विच किनी इंप्रूमेंट है कोई बच्चा जादा नहीं मतलब की फॉलो कार पा रहे है गला नुझा सिख नहीं पा रहे है ता उन्हों तुसी गाइड कीता उन्हों तुसी समझाया तो उस तो बाद उन्दा जड़ी इवैलूएशन भी करने जरूरी है क किनी तब्दीली आई है किनना एव दियारती सिख पाया की परवावेंदे देविच पिया है कि मिन्नों होर जड़ी इन्नों गाइडन्स देन दी जरूरत है ठीक है होर जड़ी मेरी गाइडन्स देविच तब्दीली जरूरत है कि इन्नों मैं ऐस लेवल ते इन्नों outside so guidance देविच मुलाकनद से आतवी है चामल कर दे है जब हैसी किसे नोगाइड कर दे है ठीक है कोई वी कि वें पहुंचिया जा सकता है उससे रिजल्ट तक सो मुलाक का दस्तांत भी पूरी तरह दनल गाइड़न्स देविश शामल है उस तो ग्यागा जी जुम्मेवारी दस्तांत प्रिंसिपल ओफ रिस्पॉंसबिल्टी अगवाई देविच जुम्मेवारी दस्तांत भी शामल है अगवाई का आरज विच मापें आते हैं आपका दी बड़ी वड़ी जुम्मेवारी है जदो अगवाई कार अगवाई करदा है पामे फैंसला व्यक्ति कतुंदा है पर अगवाई देन वाले मापे चाहिए दे आप अगवाही देवेचान जुम्मे वारी आपने ऊपर आ जान दी है आपन ध्यूरी तह दकोर में अध्यूरण बच्चे लिए उन्हों उन्हों थैज गाइड कार दियों कि अध्यू相र भी तुणिषिया обाईब्लन जान दिहें। जो गाइडनस जो फ्रीु ओफ कॉस्ट भी हो ख़ा है क्यों ह canonule गाईड दिए को पैसे मोज़ताastern गाइड़ कर रहा है। जुम्मे वारी एक सिधान्त भी है गा जी प्रिंसेपल ओफ रिस्पॉंसबिल्टी भी है जी एक ट्यूशन सेंटर दी एक्जाम्पल ही मैं देडी सी था एक जुम्मे वारी उस बच्चे नो लेके बाद जान दी है कि इन्नों मैं एवधिया रिजल्ट जड़ाय लेके आवे इन्द विच इंप्रूमेंट हो वे एक रिस्पॉंसबिल्टी भाण जान दी है जे कर मापे वा दिया थी नों गाइड कर रहे है कि एद्दा करता मापे आं दी भी बहुत वड़ी जुम्मे वारी हुंदी है कदे आपकदी भी जुम्मे वारी हुंदी है ते माहिर व्यक्त प्रिंसिपल आफ प्रिडिकल एवैलुएशन अवर्ती जांच तो पाव है अगवाई परदान करन तो पाव इस दी सफलता दे सिट्टे की निकल दे आते निर पर करती है वर्तमर्ण स्कूल अगवाई प्रोग्रम दी अवर्ती जांच करनी चाही दी है तो अवर्ती आफ स्कूल दे वेच जड़ी अवर्ति जान चाहिए स्कूल दे वेच भी वद्यार्थ नूपडा के अगवाई जड़ेपर आफ आवर्ति जान प्रिंसिपल्स गाइडेंस नू लेके लिख सकते हों तुसी उद्बास सिट्टा लिखना होंदा जी आपने मैं तानू हर एक ग्जाम दे विच जो मैं नूर्स प्रवाइड करवानिया तुआ नू दिविदास दिया कि तुआ एक पैट्रन होना चाहिदा तुआ अटांसर ल होंगे कोई मीनिंग लिखोंगे तुसी मीनिंग लिखोंगे तुसी मीनिंग लिखोंगे तुसी गाइडेंस दा उससे बाद तुसी ड्याफिनेशन लिखोंगे ड्याफिनेशन लिखोंगे तुसी मीनिंग लिखोंगे तुसी मीनिंग लिखोंगे तुसी मीनिंग वीडियो नहीं वेखी ता उस वीडियो नो ज़रूर देखलो तो उन्दी तो नो मीनिंग इंट्रोडक्शन बारे पता लाग जुगा उस्त बाद तुसी प्रिंसिपल्स उन्ना नो स्टार्ट कर दोंगे तो एंट ते तुसी कॉन्ट्यूस करके जड़ा फिनिश कर दोंगे अब दा अंसर सिट्टे दिगल कर दियांची ए सिधान्थ अगवाई पर दान करन जा अगवाई लेंद ले बहुत मत पुन्हीं सिधान्थ हन इन्ना सिधान्त नो त्यान विच राखदे हुए अगवाई धित्ती जा लई जानी चाहिदी है क्योंगे गल्थ दीशा वीच लेए अगवाई जान्थ खतरनाक होंदी है तो गवाई अपकिटर दान कर दियाना papa ओद बिसा म equiv schwin ळाशना ईनल भेविच राखनी दां चाहिदा है क्योंगे अगवाई लेन वाले वी तंगवाई देन वाले वी दphonह देंगाई मिया सिधा मेंिक द्लूम आण सिधैं, ये टेल दे विसमें जाय से तो अगर पता लाग जावेगा कि ये देनवाले आ कि लेनवाले आ इना स्नादरू ते आन विचे रखदे होई ये गवाई दित्थी जानी चाहिए जे कर गल्त दीशाह हैं वेचा आपा गवाई लेनने या जो देनने या किसे अजय वेक्टि तो अपाँ गाइडन्स लेली जिनूँ खोदी नौलज नी सी आगी जह अपाँ अजय ही गाइड कार दे ता जिन दी अपनू नोलज नी आगी सी ता अजय ही नौलज दूसरे वेक्टि ते लेही बहुँच जटी जडी खांटरना कच ब एक आपने खोद लेवी खांटरना कच बेहां जए प्राप्पर दया नोर्स प्रिंसीपल ओफ गाइडनस अब वैं गहीं गरन method literature १ तह लाइक वेदिया लइंग तब वीडियो नू लाइक करो ज्रूँ सकंट थे अपने फ्रेंग्स देनाल 乐साफ गुरूपस देे विटे शेयर ज्रूँ करो थे जेकर है तक चैनल लो नहीं किता ता चैनल लो ज्रूँ सब्सक्राइब करलो ते नाल दी नाल बेल लाइक कंदा बटन जरूर प्रेस करदो ताजो मेरिया आणवालिया वीडियोज दे नोटिविकेशन तो आड़े तक पहुंच सकन थैंक्स फार वाचिंग